So hello everyone guys, Har Har Mahadev, Radhe Radhe. कैसे हो आप सभी लोग गाइस? आई होप आप सभी लोग अच्छे होकर अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगे। So good morning everyone. So guys, आज मैं आपके लिए रीडिंग लेकर आ गई हूँ। भगवान शिव इस टाइम आपको क्या बताना चाहते हो कि lord shiva की तरफ से आपके लिए क्या मैसेज है इस टाइम पे। सो, यहाँ पे गाइस आपके लिए first pile ten of cups की एनर्जीज, और यहाँ पे है गाइस आपके लिए ए से लेके एम के बीच में अगर आपके इनिशियल्स आते हैं तो आपके लिए फर्स्ट पाइल है। सो ऑल्सो सेकेंड पाइल के लिए है यहाँ पे एम्प्रेस कार्ड, और अगर आपके नेम के इनिशियल्स एन से लेके जेड के बीच में आते हैं तो आपके लिए है सेकेंड पाइल। ओके, सो दोनों ही पाइल्स आपके सामने है, इट्स ऑन यू आपको क्या चूज़ करना है। ओके, एंड ऑल्सो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ गाइस, ये इंट्यूटिवली भी आप कार्ड पिक कर सकते हो एंड अपने नेम के इनिशियल्स भी। ओके, सो गाइस भगवान शिव इस टाइम आपको क्या बताना चाहते हैं। आज ये रीडिंग इसलिए आ रही है बिकॉज मैं बिग रीडिंग नहीं लेके आ सकती थी, ठीक है। सो थोड़ी टाइम कंस्ट्रेंट्स की वजह से। एनीवेज यहाँ पे फर्स्ट पाइल देख लेते हैं गाइस, uh, कैसा रहेगा आपका आने वाला समय, भगवान शिव का क्या मैसेज है आपके लिए। एनीवेज अगर आप न्यू हो चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लो गाइस चैनल को, बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर दो सो दैट आपको आने वाले सभी नोटिफिकेशंस मिलते रहें। पर्सनल रीडिंग अगर आपको लेनी है किसी भी क्वेश्चन के रिगार्डिंग देन डेफिनेटली आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो। इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टाइम स्टैम्प्स के जस्ट ऊपर, या फिर आप लोग अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो ऊपर। सो गाइस फर्स्ट पाइल से, सो फर्स्ट पाइल जिन्होंने भी टेन ऑफ कप्स कार्ड को पिक किया है या जिनके भी नेम के इनिशियल्स ए से लेके एम के बीच में आते हैं तो आपके लिए फर्स्ट पाइल। तो यहाँ पे भगवान शिव का मैसेज आपके लिए यहाँ पे क्या है। सबसे पहले तो गाइज ये कार्ड ही ऐसा है कि आपके घर में खुशियाँ आने वाली हैं, है ना। सो सो गाइज आपकी फैमिली में हैप्पीनेस आते हुए दिख रहे हो या फिर आप लोग गेट टुगेदर में जाते हुए दिख रहे हो फैमिली के साथ, कोई फंक्शन हो सकता है, वैसे ही अपनी फैमिली से मिलने आप जा सकते हो जहां आप रहते हो। लाइक आप हॉस्टल्स में हो तो मिलने जा सकते हो, लाइक आप लोग अपने घर में हो, लाइक आप अपने मामू हाउस जा सकते हो, आप नानी हाउस, लाइक होता है ना, वो वाली चीज़ें यहाँ पे दिख रही हैं। या आपके घर कोई आ रहा है, एंजॉय करते हुए दिख रहे हो, आप कहीं घूमने जा सकते हो। सो ये सब चीज़ें मुझे आप अपने फैमिली के साथ बस टाइम स्पेंड करते हुए दिख रहे हो। ओके, एंड यस आप अपना न्यू होम भी यहाँ पे परचेज करते हुए दिख रहे हो। यहाँ पे ये भी एनर्जीज हो सकती है कुछ लोगों के लिए, अपना नया घर। Okay, and ten of cup celebrations को शो करता है। सो सेलिब्रेट हो, सेलिब्रेशंस होते हुए दिख रहे हैं यहाँ पे फर्स्ट पाइल आपके लिए। सो यहाँ पे टैरो के थ्रू क्या आ रहा है आपके लिए ये देख लेते हैं।
ओके, सो यहाँ पे क्या एनर्जीज आ रही हैं भगवान शिव की तरफ से, क्या मैसेज है आपके लिए? ओके ओके, सबसे पहला ही कार्ड गाइज यहाँ पे व्हील ऑफ फॉर्चून का आ चुका है। ओके ग्रेट, यहाँ पे eight of pentacles, okay, page of pentacles की एनर्जीज हैं यहाँ पे। एंड लास्ट कार्ड है आपके लिए गाइस फर्स्ट पाइल, यहाँ पे नाइट ऑफ स्वॉर्ड्स की एनर्जीज। ओके, सो सबसे पहले तो यहाँ पे आपके लिए चार कार्ड्स आए हैं, वो भी बहुत अच्छे आए हैं, नॉर्मल कार्ड्स हैं, ठीक है, बहुत अच्छी एनर्जीज भी हैं। एंड बॉटम ऑफ डेक यहाँ पे है आपके लिए सिक्स ऑफ कप्स की एनर्जीज एंड मिडिल एनर्जीज क्या है यहाँ पे nine of cups, wow, ten of cups and nine of cups, wow amazing. So सबसे पहले तो गाइज आपकी इच्छा पूर्ति में यहाँ पे होते हुए दिख रहे हैं, विश फुलफिलमेंट आपकी हो सकती है किसी ना किसी वे में। ओके, आप किसी चीज़ के ऊपर अगर काम कर रहे हो बहुत टाइम से कि हाँ आपको ये चाहिए और चाहिए, वो यहाँ पे आपको मिलता हुआ दिख रहा है। आपकी इच्छा पूर्ति, आपकी विश फुलफिलमेंट, आपको आपकी फैमिली की तरफ से आपकी विश पूरी हो सकती है यहाँ पे ये। ओके, एंड यहाँ पे आप लोग पूरा अपना हार्ड वर्क कर रहे हो, हंड्रेड परसेंट अपना दे रहे हो किसी चीज़ को, उस वजह से भी ये चीज़ आपको मिली है। ओके, दैट्स द रीज़न, क्योंकि आपने ये हार्ड वर्क किया है, आपने इसको कमाया है, मुझे ये दिख रहा है। ओके, आपकी तरफ ना गाइस कोई प्रपोजल्स आते हुए दिख रहे हैं। एक तो बहुत फास्ट वे में प्रपोजल आ रहा है, बट एक थोड़ा स्लो स्पीड में आ रहा है, बट जो फास्ट वे में है थोड़ा सा वो अच्छा मतलब होता है ना कि आपके लिए अच्छा रहेगा, या आपकी जो सिचुएशन अभी है फाइनेंशियली वहाँ से आपको निकाल कर आगे लेके जाएगा, बिकॉज वो लर्न कर चुका है पर्सन अपनी लाइफ में। अब आप आगे वो इंजॉय कर रहा है अपनी लाइफ को, ऑल्सो अपनी लाइफ को लाइक अच्छे से चला रहा है, मुझे ये दिख रहा है। ओके, बट यस वो बहुत फास्ट वे में आ रहा है आपकी लाइफ में, और जो थोड़ी स्लो स्पीड में आ रहा है गाइस वो पर्सन अभी लर्निंग फेज में है आपके लिए, शायद ये आपके बीएफ हो या मतलब कुछ भी career में भी हो सकता है कोई ना कोई पर्सन। ओके, लाइक डीलर्स होते हैं ना, ये पर्सन थोड़ा लर्न कर रहा है अभी चीज़ों को। ओके, सो ये पर्सन भी आ रहा है यहाँ पे आपके लिए, बट इसकी जो कमिटमेंट है वो इसके कंपैरेबल ज़्यादा होगी। ओके, सो ऑफ कोर्स दो लोग आ रहे हैं आपके लिए, ऑफ कोर्स आपको ऑप्शंस चूज़ करनी पड़ेगी एंड आपके लिए यहाँ पे डेस्टिनी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हुए दिख रही है आपकी लाइफ में। Universe is with you. Okay, भगवान आपके साथ है, आपका लक इंक्रीज होता हुआ मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ। आपका लाइक होता है ना किस्मत का पहिया यहाँ पे घूमता हुआ मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ, तभी यहाँ पे बहुत अच्छी एनर्जीज आई हैं, आपकी विश फुलफिलमेंट दिख रही है, आपकी यहाँ पे फैमिली में खुशियाँ दिख रही हैं। सो यहाँ पे सिक्स ऑफ कप्स की भी एनर्जीज हैं।
सो, ये शो करता है आपकी लाइफ में सोलमेट वाइब्स को, बहुत ज़्यादा प्यार आपके पार्टनर आपको दिखा सकते हैं अपनी तरफ से, आपको आपको कुछ गिफ्ट दे सकते हैं वो पर्सन। ओके एंड एंजॉय यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ, एंजॉयमेंट की एनर्जीज पता नहीं क्यों मुझे महसूस हो रही हैं फर्स्ट पाइल आपके लिए। बहुत अच्छी एनर्जीज हैं, आप दोनों ही बहुत अच्छा फील करते हुए दिख रहे हो अपने पार्टनर के लिए, अपने career के लिए भी, अपने काम के ऊपर भी बहुत अच्छे से आप लोग फोकस करते हुए दिख रहे हो मुझे यहाँ पे। आपके सोलमेट से अगर आप नहीं मिले हो अभी तक तो वो यहाँ पे आपसे मिल सकते हैं, आपके विश हो सकते हैं आपके सोलमेट से मिलना, आपके पास्ट लाइफ लवर से मिलना, उससे आपकी मीटिंग हो सकती है ओके आने वाले टाइम में। So guys I don't know why but yes मुझे ये सुना अभी जस्ट मैं आपकी रीडिंग करते करते मतलब सोच रही थी, जस्ट एकदम से मतलब सोच नहीं रही थी, मतलब आपकी रीडिंग कर रही थी, बट एकदम से मेरे माइंड दिमाग में मतलब पता नहीं भगवान ने डाला, पता नहीं कैसे, मंदिर। ओके आई थिंक आप किसी मंदिर में जाने के बारे में सोच रहे हो, कुछ फेमस मंदिर हो तो लाइक अयोध्या है या फिर ऐसे, है ना। सो, कहीं ना कहीं आप ट्रैवल के बारे में भी सोच रहे हो। सो दैट्स द रीज़न आप शायद आपके माइंड में या फिर बहुत तेज़ी से आइडियाज़ आते हुए दिख रहे हैं आप कहाँ जा सकते हो घूमने, है ना, ट्रैवल के लिए। बट आप फैमिली के साथ जाते हुए दिख रहे हो, अकेले नहीं, सोलो ट्रैवल मुझे यहाँ पे नहीं दिख रहा है। ओके सो बट ये ऑफर बहुत फास्ट आएगी आपकी तरफ, ऑफर भी हो सकती है कोई ना कोई आपकी तरफ आए। ओके सो यहाँ पे आपके लिए और क्या एनर्जीज आपको यूनिवर्स बताना चाहते हैं। आपके लिए टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न और कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस राशि मोस्ट इंपॉर्टेंट राशियाँ दिख रही हैं यहाँ पे मुझे। ओके सो ओके बैलेंस की एनर्जीज हैं गाइस। सो आपको कहा जा रहा है बैलेंस करो अपनी लाइफ में। ओके बैलेंस की एनर्जीज लेकर आओ एंड यस विजडम गेन करो। विजडम आपके लिए आते हुए दिख रहे हैं। आपको कहा जा रहा है आपको कुछ ना कुछ यूनिवर्स सिखाना चाहते हैं एंड उसके लिए आपको ही काम करना पड़ेगा। बट यस ये भी हो सकता है कि आप एक्सपीरियंस करते हुए दिख रहे हो बहुत सारी चीज़ें, उस एक्सपीरियंसेस के थ्रू आप लोग लर्न कर रहे हो चीज़ों को। ओके एंड आपको ये कहा जा रहा है जो भी लर्न कर रहे हो बैलेंस क्रिएट करके ही लर्न करो सो दैट वो आपकी हेल्प कर पाए आगे जाके। आप अगर इम्बैलेंस होगे तो कैसे आप किसी की हेल्प करोगे, है ना। सो, अगर आप बैलेंस्ड रहोगे देन डेफिनेटली आप किसी की भी हेल्प कर सकते हो जो भी आपकी हेल्प चाहता है। ओके एंड यस आपकी आपका विजडम गेन और आपका नॉलेज गेन करते हुए आप लोग दिख रहे हो। नो, आप हेयर ऑफ अरेंज marriage के लिए भी कोई रिश्ता आ सकता है शायद आपके लिए। ओके एंड टीचिंग फील्ड में अगर आप हो तो बहुत अच्छा यहाँ पे आ, आगे आपका एनर्जीज दिख रहा है, या फिर अगर आप टीचिंग फील्ड में नहीं हो तो आप वहाँ पे जाते हुए दिख रहे हो, ठीक है। उसके लिए एग्जाम्स की प्रिपरेशन दिख रही है यहाँ पे आपके लिए।
यहाँ पे fulfilment of a wishes again आ चुका है नाइन ऑफ कप्स की energy. So of course definitely guys hundred percent आपकी कोई ना कोई इच्छा पूर्ति मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ, इंजॉय करते हुए आपको मैं देख पा रही हूँ अपनी लाइफ में। एंड नाइन नंबर इंपॉर्टेंट हो सकता है, इलेवन नंबर और five number also important for you, eight number also, two number आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, सिक्स नंबर इंपॉर्टेंट हो सकता है। सो ये नंबर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, आपकी डेट ऑफ बर्थ हो सकते हैं, बर्थ मंथ्स हो सकते हैं, eleven, five, nine, eight, okay, six, okay, also two. So यहाँ पे आपके लिए गाइडेंस देख लेती हूँ, यूनिकॉर्न्स की तरफ से आपके लिए क्या गाइडेंस है गाइस। सो, भगवान शिव आपको इस टाइम क्या बताना चाहते हैं यूनिकॉर्न्स की मदद से, क्या आपको वो बताना चाहते हैं इस टाइम पे lord shiva, हमारे shiv Shakti, हमारी गौरी शंकर। बाकी गाइस रीडिंग को लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर लो चैनल को, एंड पर्सनल रीडिंग लेने के लिए अगर आपको लेनी है या आपको क्रिस्टल बाय करना है, ठीक है, कोई भी, सो ऑफ कोर्स आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो। इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टाइम स्टैम्प्स के जस्ट ऊपर, या फिर आप लोग अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो ऊपर। सो यहाँ पे कॉस्मिक डायमंड की energies, okay. So cosmic diamond आपको शो करता है spread hope and joy, amazing energies. So guys आपको कहा जा रहा है हैप्पीनेस को स्प्रेड करो, खुशियाँ बांटो, खुशियाँ दो सबको, एंड होप रखो, स्प्रेड करो होप को, एंड यस इल्यूमिनेट करो वर्ल्ड को, illuminate the energy, okay. Divine potential आपको यहाँ पे पता चलने वाला है आने वाले टाइम के, डिवाइन कितने ज़्यादा ताकतवर होते हैं, स्ट्रांग होते हैं। Fulfil your destiny, सो आप अपनी डेस्टिनी को आने वाले समय में फुलफिल करते हुए दिख रहे हो with the help of divine, okay, and be all you can be. So जो आप हो रियलिटी में वो बनने की कोशिश करो, कुछ भी ऐसा मत सोचो कि यस मैं ये हूँ वो हूँ, ओके। सो जो आप हो रियलिटी में वो बनने की कोशिश करो। यहाँ पे आपके लिए यही गाइडेंस है। यहाँ पे ना मुझे न्यू मून की एनर्जीज, एंड कल ही गाइस न्यू मून होके हटा है, सो न्यू मून की एनर्जीज आपके लिए अच्छी हो सकती हैं, बहुत अच्छी हो सकती हैं, ओके। सो आपकी लाइफ में एकदम से चेंज आ सकता है न्यू मून की ही वजह से आया होगा, ओके। एनीवेज गाइस अगर आपको रीडिंग पसंद आई हो so like this reading, subscribe to this channel, bell icon को दबा देना, ऑल पे सेट कर देना। अभी के लिए इतना ही। Har Har Mahadev, Radhe Radhe, God bless you everyone and bye. So hello second pile guys, जिन्होंने भी एम्प्रेस कार्ड को पिक किया या जिनके भी नेम के इनिशियल्स एन से लेके जेड के बीच में आते हैं, तो आपके लिए थी सेकंड पाइल। सो यहाँ पे आपके लिए भगवान शिव का क्या मैसेज है इस टाइम पे, ओके। ये बहुत बड़ी रीडिंग नहीं होगी, शॉर्ट रीडिंग ही होगी बिकॉज थोड़ा बिजी थी मैं, ओके। सो टाइम कंस्ट्रेंट्स की वजह से ये मैंने शॉर्ट रीडिंग ही लेकर आई हूँ आपके लिए, बट येस ये भी एक इंपॉर्टेंट रीडिंग थी आपके लिए जिसमें आपके लिए इंपॉर्टेंट मैसेज देखना था भगवान शिव की तरफ से। सो, यहाँ पे एन से लेके जेड के बीच में अगर आपके नेम के इनिशियल्स हैं या आपने एम्प्रेस कार्ड को पिक किया है, सो आपके लिए थे गाइस सेकेंड पाइल। एंड यहाँ पे आपके लिए क्या आ रहा है, भगवान शिव इस टाइम आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं, ये सबसे पहले तो आपको बोलना चाहते हैं आपकी लाइफ में ग्रोथ आ रही है गाइस, ओके। आप ग्रो कर रहे हो अपनी लाइफ में, जहाँ पे भी आप हो।
जिस भी सिचुएशन में हो, जिस भी जॉब में हो, जिस भी career में हो, जिस भी लव रिलेशनशिप में हो, वहाँ पे थोड़ा कुछ आगे मूव होता हुआ दिख रहा है। ओके, एनर्जीज थोड़ी सी मूव हो रही हैं आगे को एंड यस ग्रोथ दिख रही है यहाँ पे एंड पॉजिटिव वे में ग्रोथ दिख रही है। जो भी लोग प्रेगनेंसी चाहते थे वो यहाँ पे प्रेगनेंसी उनको देखने को मिल सकती है। एंड गाइज ऐसे जैसे मैं बोलती हूँ ना प्रेगनेंसी, और अगर आप नहीं हो पा रहे हो प्रेग्नेंट तो गाइज इस रीडिंग को क्लेम करा करो ज़रूर, लाइक करके रीडिंग को एंड कमेंट सेक्शन में क्लेम लिख के, ओके, because वो आपकी ज़रूर हेल्प करती हैं चीज़ें। ओके, अगर आप क्लेम करते हो, लाइक आपको मैंने कोई कम्युनिटी में डाला तो उसको लाइक ज़रूर किया करो, because वो चीज़ें बहुत ज़्यादा मैटर करती हैं यूनिवर्स के लिए कि ये कैसे चीज़ों को लाइक कर रहा है इंसान, है ना। सो, यहाँ पे यही एनर्जीज हैं। एंड ऑल्सो गाइस यहाँ पे आपके पास कोई भी इशू नहीं है, किसी भी सिचुएशन में कोई भी इशू मुझे यहाँ पे नहीं दिख रहा है आपके लिए। एंड थ्री नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, तीन नंबर जुपिटर का भी माना जाता है अगर हम देखें न्यूमेरोलॉजी में। सो जुपिटर भगवान आपको यही बोलना चाहते हैं, बृहस्पति। सो सो गाइस यहाँ पे आपके लिए टॉरस राशि इंपॉर्टेंट हो सकती है। ओके, अर्थ साइन की एनर्जीज आपके लिए इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। ओके, टॉरस और कैप्रिकॉर्न, या फिर आप लोग बहुत ग्राउंडेड एनर्जीज में रहते हुए दिख रहे हो, ग्राउंडेड एनर्जीज यहाँ पे मुझे दिख रही है। ओके, सो यहाँ से देख लेते हैं, आप बहुत मेडिटेशन करते हुए दिख रहे हो, अगर नहीं कर रहे हो गाइस करना स्टार्ट कर दो। ओके, सो देख लेते हैं यहाँ पे भगवान शिव आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं। ओके, सो फर्स्ट कार्ड है यहाँ पे डेथ कार्ड। सो यहाँ पे आपके लिए स्कॉर्पियो राशि इंपॉर्टेंट हो सकती है। Okay, so guys I don't know कौन आया था <laughs> ठीक है, बट एनीवेज यहाँ पे आपके लिए नाइन ऑफ वॉन्ड्स है। ओके, नाइन ऑफ कप्स की एनर्जीज आई हैं, नाइन नाइन की एनर्जीज हैं गाइस यहाँ पे आपके लिए। Okay, oh my god, it's nine of pentacles guys. यहाँ पे nine of wands, nine of pentacles और नाइन ऑफ कप्स की एनर्जीज आई हुई हैं। बॉटम ऑफ डेक यहाँ पे है page of swords, middle energies क्या है यहाँ पे टू ऑफ स्वॉर्ड्स। ओके जी, सो यहाँ पे क्या आ रहा है गाइस आपकी लाइफ में, भगवान शिव आपको इस टाइम क्या बताना चाहते हैं? सबसे पहले तो इस टाइम तो आप बहुत कंफ्यूज हो अपनी लाइफ को लेके, I feel. ओके, बहुत कंफ्यूज, कंफ्यूजन चल रही है, माइंड में स्टेबिलिटी नहीं फील हो रही है। बट यहाँ पे ना इस थॉट में जो आपकी लाइफ में कंफ्यूजन चल रही है उस थॉट में चेंज आता हुआ मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ। कहीं ना कहीं आप बहुत ज़्यादा काम कर रहे थे, अपनी तरफ से हार्ड वर्क दे रहे थे, वहाँ पे ना फिर भी आप स्ट्रेंथ रख के, मतलब आपको लग रहा था कि नहीं सब कुछ ख़त्म हो रहा है, फिर भी आप स्ट्रेंथ रख के आगे बढ़ने की कोशिश रख रहे थे अपने अंदर।
बट यहाँ पे क्या हो रहा है कि यस आपकी लाइफ में अब आने वाले समय में चेंज आता हुआ दिख रहा है। क्या है वो चेंज? इट्स लाइक money आपकी लाइफ में आ रही है, पैसा आ रहा है, आपकी इच्छाएं पूर्ति होते हुए दिख रही है। फर्स्ट पाइल में भी विश फुलफिलमेंट का कार्ड आया था, बट यहाँ पे ज़्यादा जो आपके लिए गाइस है वो है फाइनेंशियली स्टेबिलिटी। ओके, यहाँ पे ज़्यादा फोकस आप लोग फाइनेंशियल स्टेबिलिटी के ऊपर देते हुए दिख रहे हो। money बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पे दिख रही है आपके लिए। ओके, फाइनेंशियल ग्रोथ आप लोग चाहते हो अपनी लाइफ में इस टाइम। ओके, एंड वो यहाँ पे दिख भी रहा है। अगर आपका कोई बिजनेस है गाइज, वहाँ पे भी आपको स्टेबिलिटी देखने को मिलेगी। अगर आप लोग इक्वल गिव एंड टेक चाहते हो किसी चीज़ में, वो भी यहाँ पे आपके साथ होता हुआ दिख रहा है। ओके, अगर आप लोग चाहते हो अपनी लाइफ में लाइक होता है ना डोनेशंस करना, डोनेशन कर पाओ, इतने ज़रा कैपेबल बन जाओ, वो भी यहाँ पे होता हुआ दिख रहा है। ठीक है, सो यहाँ पे गाइज ये एनर्जीज थी आपके लिए। एंड ऑल्सो कुछ ना कुछ यहाँ पे आप लोग रिसर्च भी करते हुए दिख रहे हो, किसी ना किसी चीज़ के बारे में रिसर्च यहाँ पे चल रही है आपके थ्रू। यहाँ पे न्यू बिगनिंग्स है गाइज, मैं यहाँ पे ये देख पा रही हूँ हंड्रेड परसेंट कुछ चीज़ें ना मतलब आप लोग एंड कर रहे हो अपनी लाइफ में, कन्फ्यूज़न को ही एंड कर रहे हो अपनी लाइफ में, एंड उससे निकल कर बाहर आते हुए दिख रहे हो। एंड then after that आप लोग रीस्टार्ट करके अपनी लाइफ में न्यू बिगनिंग्स को मैनिफेस्ट कर रहे हो। न्यू बिगनिंग्स आपकी लाइफ में होते हुए मुझे यहाँ पे दिख रही हैं। ओके, एंड यस आपकी लाइफ में गाइस स्कॉर्पियो राशि इंपॉर्टेंट हो सकती है। यहाँ पे जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस, बाकी यहाँ पे सभी के सभी साइंस हैं, कप्स हैं, पेंटिकल्स हैं, वॉन्ड्स हैं एंड स्वॉर्ड्स भी है। स्वॉर्ड्स के तो दो कार्ड्स हैं यहाँ पे। Okay, so all signs are there guys, कोई भी इंपॉर्टेंट यहाँ पे ज़्यादा साइन नहीं है, बट स्कॉर्पियो और टॉरस यहाँ पे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। टॉरस और स्कॉर्पियो का एक्सेस आपकी राशि uh, आपके चार्ट में हो सकता है। ओके, सो ऑफ कोर्स आपका जो चार्ट है कुंडली वाला चार्ट, उसमें आप अगर चेकआउट करे करोगे तो ऑफ कोर्स अगर आप उसमें गाइस सेकंड और एट नंबर, टू और एट नंबर ऐसे लिखा हुआ है ऊपर से, या फिर राहु और केतु का एक्सेस है वहाँ पे। ओके, सो यहाँ पे वो एनर्जीज दिख रही हैं, या फिर आपका स्कॉर्पियो असेंडेंट हो सकता है या टॉरस असेंडेंट हो सकता है या राहु और केतु आ, इसी अकॉर्डिंगली बैठे हैं। ठीक है, टॉरस और स्कॉर्पियो के अकॉर्डिंगली एक्सिस में। सो, यहाँ पे वो एनर्जीज दिख रही हैं आपके लिए। एंड यहाँ पे आप इंडिपेंडेंट फील कर रहे हो अपने आप को, मतलब इंडिपेंडेंसी यहाँ पे आपके लिए दिख रही है मुझे। लाइक uh, यहाँ पे भी जैसे एक अकेला पर्सन खड़ा है, यहाँ पे भी अकेली गर्ल है, तो डेफिनेटली अगर आप रिलेशनशिप में थे गाइज तो वो रिलेशनशिप अगर आपको लग रहा था कि अच्छा नहीं चल रहा था तो आप उससे मूव ऑन करते हुए दिख रहे हो, अपनी लाइफ में अकेले ही इंजॉय करते हुए दिख रहे हो अपनी लाइफ को आगे। ओके, अगर आप रिलेशनशिप में नहीं हो तो आप अपने सिंगल लाइफ को एंजॉय करो, जो भी आपने हार्डवर्क किया है उसका जो फल मिल रहा है आपको इस टाइम पे, वो उसको आप एंजॉय कर रहे हो। ओके, सो यहाँ पे ये एनर्जीज मुझे दिख रही हैं। सो यहाँ पे और क्या आपके लिए एनर्जीज आ रही हैं ये देख लेते हैं।
भगवान शिव आपको इस टाइम क्या बताना चाहते हैं? lord shiva की तरफ से अर्जेंट मैसेज क्या है? गौरी शंकर, shiv Shakti हमारे। ओके, शैडो सो मून की एनर्जीज है। कहीं ना कहीं आप लोग अगर किसी रिलेशनशिप में हो तो आपके, आप जो भी सोचोगे ना गाइज, या चाहे रिलेशनशिप में हो नहीं हो, किसी के भी साथ इस टाइम आप हो, आपके फादर मदर, आपके ब्रदर, आप किसी के बारे में सोच रहे हो ना तो वो पर्सन भी वैसा ही सोचेगा। सो पॉजिटिव ही सोचना गाइज, ओके, नेगेटिव मत सोचना, बिकॉज फिर वो जैसे होता है ना कि आपके ऊपर ही आएगी चीज़ें। ओके, सो नेगेटिव सोचोगे तो डेफिनेटली गाइज आपको, आपके लिए भी वो पर्सन नेगेटिव ही फिर सोचेंगे। सो यहाँ पे ना ट्विन फ्लेम वाली एनर्जीज दिख रही हैं, शेडो की एनर्जीज हैं, एक दूसरे के जैसे होता है ना कि एक दूसरे के बारे में सोचना और वो जैसा सोचा है वैसे ही आप सोचो। इंसिडेंट को इंसिडेंट नहीं होते ये, लेकिन कई बार ना होता है कि शेडो की एनर्जीज बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है यहाँ पे। ओके, मून यहाँ पे बहुत लाइक होता है ना कि आपका मून लाइक टॉरस में, उनका भी मून टॉरस में, सो एक जैसा ही सोचना। सो एटीन नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है, nine number, four number. Like अगर आप लाइक फॉर एग्जांपल आपकी विश्व राशि है, है ना, इस टाइम टॉरस राशि, आपकी मदर की भी वही थी, तो आपकी हरकतें बहुत ज़्यादा हद तक अपनी मदर की जैसी होंगी। ओके, बिकॉज uh, जैसा आप सोचोगे वैसे ही वो सोचती होंगी। लाइक उनको अगर गोल्ड uh, पसंद है आपको भी गोल्ड पसंद होगा, उनको अगर पैसे में इंटरेस्ट है तो आपको भी इंटरेस्ट होगा, उनको अगर खाने बनाने में इंटरेस्ट है तो आपको भी इंटरेस्ट होगा। ये तीन चीज़ें तो आप लिख के ले लो कि यस ये होंगी ही होंगी। ओके, बिकॉज टॉरस राशि वाले वैसे भी ज़्यादा इन्हीं सब चीज़ों में होता है। सो आपके पास अथॉरिटी भी आते हुए दिख रही है, या फिर अथॉरिटी पर्सन, कोई अथॉरिटी पे होंगे पर्सन, वो इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं आपकी लाइफ में। ट्रियम्फ है यहाँ पे आपके लिए, विक्ट्री भी आते हुए दिख रही है। आप अगर कोई चाहते हो जॉब अपने लिए, पोस्ट चाहते हो वो वाली, सो वो भी यहाँ पे आपको मिलते हुए दिख रही है। Seven number, four number, eighteen number, nine number आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। सो, यहाँ पे यूनिवर्स की तरफ से क्या मैसेज है आपके लिए, क्या गाइडेंस है गाइस यूनिकॉर्न्स की तरफ से? भगवान शिव आपको इस, इस टाइम पे यूनिकॉर्न्स की तरफ से क्या गाइडेंस दिलवाना चाहते हैं? सो गाइस रीडिंग को ज़रूर लाइक करके सब्सक्राइब कर लेना चैनल को, बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर देना सो दैट आपको आने वाले सभी नोटिफिकेशंस मिलते रहें। पर्सनल रीडिंग अगर आपको लेनी है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम करना, इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टाइम स्टैम्प्स के जस्ट ऊपर, या फिर आप लोग अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो। सो, यहाँ पे द फ्रीडम ऑफ ट्रुथ की एनर्जी, सो आपके सामने सच आता हुआ दिख रहा है, आपके पास फ्रीडम है, जो बोलना चाहो बोल दो, किसी के भी सामने बोलना है बोल दो। यूनिकॉर्न, यूनिकॉर्न्स वहाँ पे आपको ब्लेसिंग्स देते हुए दिखेंगे, आपको आपके साथ खड़े रहेंगे जहाँ पे भी कोई भी इशू आएगा।
आप कुछ इन्फॉर्मेशन आपके पास अगर है इंपॉर्टेंट वो शेयर करते हुए दिख रहे हो लोगों के साथ। ओके, एंड यस आप लोग एक मोटिवेटर का रोल प्ले करते हुए दिख रहे हो। ओके, सेकेंड पार्ट, कम्युनिकेट करो honestly, communicate honestly, be who you truly are. So वो बन के रहो जो आप रियल में हो, रियलिटी में हो आप लोगों के। सो सच बोल, सच बोलो एंड कम्युनिकेट करो honestly. Okay, star gate of Lyra है यहाँ पे। So expand your causal chakra. So अपने कैजुअल चक्रा को एक्सपैंड करने की कोशिश करो एंड एंटर करो the unicorn kingdom. Okay, so अपना जो आपका चक्रास है गाइस, कैजुअल चक्रा है उसको ओपन करो एंड ऑफ कोर्स गाइस यहाँ पे आपके लिए यूनिकॉर्न का किंगडम ओपन हो जाएगा और उसमें आपको एंटर करने की इजाज़त मिल जाएगी। 40 नंबर, 4 नंबर, 3 नंबर, 12 नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। एंड यस आपके लिए ये एनर्जीज थी गाइस, बहुत अच्छी एनर्जीज आई हैं, कुछ भी यहाँ पे गलत नहीं आया है। बस सच का साथ दो, सच बोलो एंड यस आपके लिए यूनिकॉर्न्स के किंगडम ओपन हो जाएंगे। ओके, बिकॉज जब आपका हार्ट चक्र बहुत ज़्यादा क्लीन होगा, है ना, हील होगा, सो डेफिनेटली यूनिकॉर्न्स भी आपको अपने पास लेकर चले जाएंगे। ओके, एनीवेज यहाँ पे गाइस अगर आपको रीडिंग पसंद आई हो so like this reading and अभी के लिए इतना ही। Har Har Mahadev, Radhe Radhe, God bless you one, bye guys.